अथ नवार्णविधि। इस प्रकार रात्रिसूक्त और देव्यथर्वशीर्ष का पाठ करने के पश्चात निम्नांकित रूप से नवार्ण मंत्र के विनियोग, न्यास और ध्यान आदि करें। विनियोगः श्री गणपति जयति। ओम अस्य श्रीनवार्ण मंत्रस्य ब्रह्मविष्णुरुद्रा ऋषयः गायत्र्युष्णिग्नुष्टुभश्छन्दांसि श्री महाकाली महालक्ष्मी महासरस्वयो देवता ऐ बीजम ह्री शक्ते क्ली कीलकम श्री महाकाली महालक्ष्मी महासरस्वती प्रीत्यर्थे जपे विनियोग। इसे पढ़कर जल गिराए। ऋष्यादि न्यासः। तत्पश्चात न्यासवाक्यों में से एक एक का उच्चारण करके दाहिने हाथ की अंगुलियों से क्रमशः सिर, मुख, हृदय, गुदा, दोनों चरण और नाभि, इन अंगों का स्पर्श करें। ब्रह्मविष्णुरुद्र ऋषिभ्यो नमः शिरसि, गायत्र्युष्णिग्नुष्टुप्छदोभ्यो नमः मुखे, महाकाली महालक्ष्मी महासरस्वती देवताभ्यो नमः हृदि, ऐ बीजाय नमः गुह्ये, ह्री शक्त्ये नमः पादयोः, क्ली कीलकाय नमः नाभौ, ओम ऐ ह्री क्ली चामुंडाये विच्चे। इस मूल मंत्र से हाथों की शुद्धि करके करन्यास करें। करन्यासः करन्यास में हाथ की विभिन्न अंगुलियों, हथेलियों और हाथ के पृष्ठभाग में मंत्रों का न्यास स्थापन किया जाता है। इसी प्रकार अंगन्यास में हृदयादि अंगों में मंत्रों की स्थापना होती है। मंत्रों को चेतन और मूर्तिमान मानकर उन उन अंगों का नाम लेकर उन मंत्रमय देवताओं का ही स्पर्श और वंदन किया जाता है। ऐसा करने से पाठ या जप करने वाला स्वयं मंत्रमय होकर मंत्र देवताओं द्वारा सर्वथा सुरक्षित हो जाता है। उसके बाहर भीतर की शुद्धि होती है, दिव्य बल प्राप्त होता है और साधना निर्विघ्नतापूर्वक पूर्ण तथा परम लाभदायक होती है। ओम ऐ अंगुष्ठाभ्या नमः। दोनों हाथों की तर्जनी अंगुलियों से दोनों अंगूठों का स्पर्श। ओम ह्री तर्जनीभ्या नमः। दोनों हाथों की तर्जनी अंगुलियों से दोनों तर्जनी का स्पर्श। ओम क्ली मध्यमाभ्या नमः। अंगूठों से मध्यमा अंगुलियों का स्पर्श। ओम चामुंडाये अनामिकाभ्या नमः। अंगूठों से अनामिका अंगुलियों का स्पर्श। ओम विच्चे कनिष्ठिकाभ्या नमः। अंगूठों से कनिष्ठिका अंगुलियों का स्पर्श। ओम ऐ ह्री क्लीं चामुंडाये विच्चे करतलकर पृष्ठाभ्या नमः। हथेलियों और उनके पृष्ठभागों का परस्पर स्पर्श। विनियोगः प्रथम मध्यमोत्तर चरित्राणा ब्रह्मविष्णुरुद्रा ऋषयः श्री महाकाली महालक्ष्मी महासरस्वयो देवता गायत्र्युष्णिग्नुष्टुभश्छनदासी नंदाशाकंभरी भीमा शक्त्या रक्तदंतिका दुर्गा भरामर्यो बीजानि।
अग्निवायु सूर्यास्तत्वानि ऋग्यजुःसामवेदा ध्यानानि सकल कामना सिद्धये श्री महाकाली महालक्ष्मी महासरस्वती देवता प्रीत्यर्थे जपे विनियोग। इसे पढ़कर जल गिराएं। चरित्र का विनियोग मूल सप्तशती के साथ ही दिया गया है तथा प्रत्येक अध्याय के आरंभ में अर्थ सहित ध्यान भी दे दिया गया है। पाठ प्रेमपूर्वक भगवती का ध्यान करते हुए करें। मीठा स्वर, अक्षरों का स्पष्ट उच्चारण, पदों का विभाग, उत्तम स्वर, धीरता, एक लय के साथ बोलना, ये सब पाठकों के गुण हैं। तारांकन जो पाठ करते समय रागपूर्वक गात, उच्चारण में जल्दबाजी करता, सिर हिलाता, अपनी हाथ से लिखी हुई पुस्तक पर पाठ करता, अर्थ की जानकारी नहीं रखता और अधूरा ही मंत्र कंठस्थ करता है, वो पाठ करने वालों में अधम माना गया है। तारांकन जब तक अध्याय की पूर्ति न हो तब तक बीच में पाठ बंद न करें। यदि प्रमादवश अध्याय के बीच में पाठ का विराम हो जाए तो पुनः प्रति बार पूरे अध्याय का पाठ करें। तारांकन अज्ञानवश पुस्तक हाथ में लेकर पाठ करने का फल आधा ही होता है। स्तोत्र का पाठ मानसिक नहीं, वाचिक होना चाहिए। वाणी से उसका स्पष्ट उच्चारण ही उत्तम माना गया है। तारांकन बहुत जोर जोर से बोलना तथा पाठ में उतावली करना वर्जित है। यत्नपूर्वक शुद्ध एवं स्थिरचित से पाठ करना चाहिए। तारांकन यदि पाठ कंठस्थ न हो तो पुस्तक से करें, अपने हाथ से लिखे हुए अथवा ब्राह्मणेतर पुरुष के लिखे हुए स्तोत्र का पाठ न करें। तारांकन यदि एक सहस्र से अधिक श्लोकों का या मंत्रों का ग्रंथ हो तो पुस्तक देखकर ही पाठ करें। इससे कम श्लोक हों तो उन्हें कंठस्थ करके बिना पुस्तक के भी पाठ किया जा सकता है। तारांकन अध्याय समाप्त होने पर इति वद अध्याय तथा समाप्त शब्द का उच्चारण नहीं करना चाहिए।